हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ITI and CITS welder trade channel में। दोस्तों आज की जो वीडियो होने वाली है Employability skills की वीडियो होने वाली है और ये चौथी क्लास है आपकी Employability skills की। दोस्तों अगर आपने तीन क्लासें पीछे की नहीं देखी तो दोस्तों उसका लिंक जो है मैं नीचे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो जाके दोस्तों तीन क्लासें आप चेक कर सकते हैं या दोस्तों प्लेलिस्ट भी आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों Employability skills के नाम से दोस्तों प्लेलिस्ट बनी हुई है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको चौथी क्लास है और चौथी क्लास दोस्तों आपको पूरी देखनी है और वीडियो आपको पसंद आए लास्ट तक तो, तो दोस्तों एक लाइक कीजिएगा, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया आपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। दोस्तों हमारे इस चैनल पे आपको welder related job, theory, practical, question answer सारी चीज़ प्रोवाइड की जाती है। तो आपने नहीं देखा तो वीडियो की प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लें, वहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और नहीं मिलती किसी भी टॉपिक में डाउट है तो आप Comment Box में मेंशन कर सकते हैं, उस पर आपके लिए वीडियो जरूर बनाई जाएगी दोस्तों। ठीक है, चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अपनी चौथी क्लास। जो दोस्तों पहला क्वेश्चन देख सकते हैं आप, पहला क्वेश्चन क्या है आपका। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, आ, सब सबसे पहले बात दोस्तों आपको क्वेश्चन बड़े ध्यान से पढ़ना है और ध्यान से पढ़ने के बाद दोस्तों आपको जो ऑप्शन है उसको भी अच्छे से देख लेना है। तो सबसे पहले दोस्तों क्वेश्चन आपका, निम्न में से क्या एक हार्डवेयर नहीं है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि हार्डवेयर क्या होता है। हार्डवेयर क्या होता है दोस्तों कि जिसे आप अपने हाथों से छू सकते हैं, जैसे कि प्रिंटर को हम अपने हाथों से छू सकते हैं, एक हार्डवेयर है। माउस एक हार्डवेयर है हमारा, कीबोर्ड एक हार्डवेयर है जिसे हम अपने दोस्तों हाथों से छू सकते हैं। पर दोस्तों विंडो है इसको हम अपने हाथों से नहीं छू सकते, ये एक सॉफ्टवेयर में आता है। तो दोस्तों इसमें क्वेश्चन जो पूछा गया है, क्या पूछा गया है, एक हार्डवेयर नहीं है, यानी दोस्तों विंडो के बारे में पूछ रहा है। तो दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ये विंडो, क्योंकि दोस्तों ये सॉफ्टवेयर होती है, ये बाकी सारे हार्डवेयर हैं। आगे दोस्तों दूसरा दूसरा क्वेश्चन है आपका, देखिए कंप्यूटर का प्रसंस्करण किस अनुक्रम में होता है। तो कंप्यूटर का प्रसंस्करण किस अनुक्रम में होता है, तो इसका आंसर आपको हो जाएगा इनपुट सीपीयू आउटपुट। ठीक है, क्या हो जाएगा, इनपुट सीपीयू आउटपुट। आगे दोस्तों चलते हैं तीसरे नंबर के क्वेश्चन पे। तीसरा क्वेश्चन है आपका, निम्न में से क्या एक प्रभावी वार्ता का सिद्धांत है। तो दोस्तों इनमें से दोस्तों आपके पास सारे आंसर है। तो प्रभावी वार्ता का क्या सिद्धांत है, तो दोस्तों क्या इसका आंसर हो जाएगा आपका, ये वाला आंसर हो जाएगा संक्षिप्त में जवाब देना। यानी दोस्तों किसी को भी आप छोटे में जवाब देते हैं और साफ साफ जवाब देते हैं ताकि उसको समझ में आ जाए। तो दोस्तों संक्षिप्त में जवाब देना सबसे क्या है, एक प्रभावी वार्ता का सिद्धांत माना जाता है। आगे दोस्तों ये देखिए आपका चौथा क्वेश्चन है, निम्न में से क्या ए क्या ट्रिपल ए श्रवण में शामिल नहीं है। तो क्या ट्रिपल ए श्रवण में शामिल नहीं है, तो दोस्तों इसका आंसर आपका हो जाएगा विचार जो है ट्रिपल ए श्रवण में शामिल नहीं है। आगे दोस्तों पांचवा है आपका, दंड भय एवं धमकी से किस तरह की प्रेरणा उत्पन्न होती है। तो किस तरह की प्रेरणा उत्पन्न होगी दंड भय धमकी से, ये सारे दोस्तों क्या है, गलत चीज़ें हैं। किसी को दंड भी नहीं देना चाहिए, किसी को डराना भी नहीं चाहिए, किसी को धमकाना भी नहीं चाहिए। तो ये किस प्रेरणा के अंतर्गत आती है, तो दोस्तों इसका आंसर आपको हो जाएगा ऋणात्मक। ऋणात्मक यानी दोस्तों नुकसान किसी भी चीज़ का ऋणात्मक। आगे दोस्तों छठा है आपका, साक्षात्कार के समय निम्न में से क्या नहीं करना चाहिए? जब दोस्तों आपका इंटरव्यू होता है तो क्या आपको नहीं करना चाहिए? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है, पहले ऑप्शन आप पढ़ेंगे दोस्तों ज़्यादा आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। विनम्रता से बात करना चाहिए, ये तो दोस्तों सही है। प्रश्न सुनकर उसका जवाब देना चाहिए, ये भी सही है। बेढंगे कपड़े पहनना चाहिए, ये गलत हो जाएगा। सोच समझकर बोलना चाहिए, ये भी सही है। तो दोस्तों आपका जो ऑप्शन है ये हो जाएगा बेढंगे कपड़े आपको नहीं पहनना चाहिए, ठीक है। आगे दोस्तों है आपका सातवां क्वेश्चन। सातवां है आपका, एक सफल व्यक्ति सदा डैश की खोज में रहता है। तो एक सफल व्यक्ति किसकी खोज में रहता है? विचार एवं संभावनाएं की खोज में रहता है। आगे दोस्तों आपका है एक एंटीवायरस डैश होता है। दोस्तों आपके पास कंप्यूटर होगा, उसमें दोस्तों आपने अगर एंटीवायरस डलवा रखा है तो क्या होता है आपका, ए और बी दोनों सॉफ्टवेयर और ऑनलाइन एक ऐप होता है जो दोस्तों एंटीवायरस का काम करता है। आगे दोस्तों सात क्वेश्चन आपने पूरे कर लिए। चलते दोस्तों आठवें क्वेश्चन के ऊपर। सर दोस्तों आपने यहाँ पे जो है ये आठ क्वेश्चन पूरे कर लिए। अब दोस्तों हम नौवें क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। नौवां है आपका वेब पेज जिससे जिसमें बदलाव किया जा सके उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे बोलते हैं वेब पेज में अगर किसी का बदलाव होता है तो दोस्तों बदलाव कर सकते हैं, उसे क्या बोलेंगे? डायनामिक बोलते हैं दोस्तों। आगे आपका है डी एस एल का पूर्ण रूप, पूर्ण अर्थ यानी इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो दोस्तों डी एस एल का फुल फॉर्म हो जाएगा आपका डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, ठीक है, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। आगे है आपका ग्यारहवा, वार्ता के समय विषय से भटकने से क्या होता है? तो वार्ता यानी किससे बात कर रहे हैं तो किसी के विषय से हटते हैं तो क्या होता है? तो दोस्तों आपका हो जाएगा ये वाला क और ख दोनों। वार्ता दिशाहीन हो जाती है, यानी बात कहीं और चली जाती है, कुछ और बात करते हैं कहीं और बात चली जाती है, और मूल प्रश्नों का अर्थ होता है, मूल प्रश्नों का अर्थ होता है। आगे दोस्तों आपका है बार बार, निम्न में से किस पर संचार प्रक्रिया निर्भर करती है? तो किस पे दोस्तों आप जो है संचार प्रक्रिया निर्भर करती है, यानी किसी क्या किसी को मैसेज करना, किसी को फ़ोन करना, तो किस में आपका हो जाता है संदेश में, ठीक है, किसका हो जाएगा संदेश में। आगे दोस्तों आपका तेरहवां है, तेरहवां देखिए, निम्न में से क्या वार्ता की बाधा नहीं है? तो दोस्तों क्या वार्ता की बाधा नहीं है? शांत वातावरण जो है एक वार्ता की बाधा नहीं है। आगे है किस संचार व्यवस्था में सबसे अधिक स्थिरता होती है? तो किस संचार व्यवस्था में सबसे अधिक स्थिरता होती है? तो आपका दोस्तों चौदहवें का हो जाएगा लिखित में सबसे अधिक स्थिरता होती है। अगर लिखित में किसी को हम मैसेज करते हैं, रिप्लाई करते हैं, तो दोस्तों वो एक अधिक स्थिरता मानी जाती है। आगे दोस्तों आपका अच्छी श्रवणता अधिक अच्छी श्रवणता व्यक्ति की डैश शैली को सुधारती है। यानी दोस्तों जो व्यक्ति अच्छा सुनता है उसकी कौन सी शैली जो सुधरेगी, तो कौन सी शैली सुधरेगी उसकी, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा वाक, वाक शैली उसकी सुधरेगी।
आगे दोस्तों बहुत ही फेमस क्वेश्चन और आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों आपको जरूर पता होगा, अगर आपने कंप्यूटर से कर रहे हैं या दोस्तों आपने कंप्यूटर कभी सीखा होगा तो आपको पता होगा सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं। तो सॉफ्टवेयर दोस्तों आपके होते हैं दो प्रकार के, ठीक है, दो प्रकार के आपके सॉफ्टवेयर होते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों सत्रहवें नंबर क्वेश्चन पे। सत्रहवां आपका क्या है, सत्रहवां क्वेश्चन दोस्तों, हार्डवेयर एक प्रयोगकर्ता के बीच में इंटरफेस को क्या कहते हैं? तो हार्डवेयर एक प्रयोगकर्ता के बीच में इंटरफेस को क्या कहते हैं? तो इसे क्या बोलेंगे दोस्तों, आपका हो जाएगा आंसर ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं। आगे दोस्तों ये आपका बहुत ही फेमस क्वेश्चन, वर्ड में फाइल को सेव करने का शॉर्टकट क्या है? दोस्तों वर्ड में, एम एस वर्ड में आप काम कर रहे हैं तो उसको सेव करना है आपको, तो उसका शॉर्टकट क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका शॉर्टकट हो जाएगा आपका कंट्रोल एस। क्या हो जाएगा? Control S. आगे दोस्तों आपका उन्नीसवां क्वेश्चन, एक्सेल में फलन का प्रयोग किस लिए होता है? तो एक्सेल में फलन का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो ये आपका हो जाएगा घात बनाने के लिए जो है हम फलन का प्रयोग करते हैं। आगे दोस्तों बीसवां आपका, निम्न में से एक, निम्न में से क्या एक ई गवर्नेंस साइट की विलक्षण है? तो दोस्तों ई गवर्नेंस साइट की विलक्षण कौन सा है इनमें से? तो दोस्तों इसका आंसर आपका हो जाएगा डी, सभी, क्योंकि सब में दोस्तों जी जी लगा है, ठीक है, आप इस देख, इसे देख के आप समझ सकते हैं। आगे आपका दोस्तों इक्कीसवां क्वेश्चन, संचार में भेजा गया संदेश होता है, हो, हो, स, ये दोस्तों दोबारा पढ़ते हैं, संचार में भेजा गया संदेश होना चाहिए। तो संचार में भेजा गया संदेश कैसा होना चाहिए? तो दोस्तों आपका होना चाहिए सरल होना चाहिए संचार में भेजा गया संदेश। आगे आपका है बाईसवां क्वेश्चन, दो या अधिक व्यक्तियों के बीच के मौखिक प्रत्युत्तर को क्या कहते हैं? दो या अधिक व्यक्तियों के बीच अगर कोई बात हो रही है, मौखिक बात हो रही है, तो उसके प्रत्युत्तर को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा साक्षात्कार बोलते हैं, ठीक है, इंटरव्यू बोलते हैं। तो 22 क्वेश्चन आपके पूरे हो गए दोस्तों। अब चलते हैं तेईसवें क्वेश्चन पे। तेईसवां क्वेश्चन है आपका, छुट्टियों में वृद्धि एवं बीमा योजना इत्यादि किस तरह की प्रेरणा को बढ़ाता है? तो किस तरह की प्रेरणा को बढ़ाता है आपका? बाह्य प्रेरणा को बढ़ाता है। आगे आपका ट्वेंटी फोर, निम्न में से क्या एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो क्या एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो गूगल एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है दोस्तों। आगे आपका है पच्चीसवां ट्वेंटी फाइव, कंप्यूटर के वह भाग जिन्हें स्पर्श किया जा सकता है क्या कहलाता है? दोस्तों अभी मैंने आपको ऊपर बताया पहला ही क्वेश्चन, जिनको आप स्पर्श कर सकते हैं यानी छू सकते हैं उसे क्या क्या बोलते हैं? उसे हम हार्डवेयर बोलते हैं। ठीक दोस्तों, तो ये 25 क्वेश्चन मैंने आपको करा दिया है दोस्तों। आपके एग्जाम में जो है 25 क्वेश्चन ही आएंगे और दोस्तों इनमें से दोस्तों आपके क्वेश्चन आ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपने पीछे ही क्लासें नहीं देखी तो वीडियो की प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, या दोस्तों नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। ठीक दोस्तों, तो कैसी लगी वीडियो? वीडियो आपको पसंद आई तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.